ही गाईश ऑफ झाए अधिक बड़को और जयुक्त वक्यान अगर मैं आपसे कहूं कि आप दिन में 10 घंटे में से पूरा एक घंटा जब आप जगे वे हो तो 10 घंटे में से पूरा एक गंटा आप सिर्फ अपनी आखें बंद करके रखते हो तो तो जब आप जगे भे होते हो तो roughly 10% of the times जो है आप अपनी पल के जबकागे रखते हो यानि कि आप ब्लिंक करके रखते हो आपके बंद होती है अब ब्लिंकिंग के बारे में आप सब को शाय थोड़ा बहुत पता होगा कि ब्लिंकिंग के आपको बता देता है इंपर ब्लिं से या फिर essential oil से जो है वो moisturize हो जाते है इवन जब आपके आखों में धूल चले जाता है गंकड़ पत्थर चला जाता तो उसको वाश अवे करने के लिए वो ब्लिंकिंग ज़रूरी है या फिर आपके आखों में कड़ी light आ गई हो किसी किसी गाड़ी के headlight से या फिर sun की light आगे तो उसको भी कम करने के लिए उसके harmful effects से आपके आखों को बचाने के लिए आपके आखे ब्लिंक होती है बड़ इंटरस्टिंग चीज यह नहीं है इंटरस्टिंग चीज यह है कि एक recent research में यह दिखा गया है कि जो हमारी blinking है that's not at all random हमको यह लिखना है नहीं हम randomly पलक आप ब्लिंक करते हो sentence के बीच में हुआ जब आपको speech सुन रहे होते हो तो जो speaker बोलता है बोलते बोलते हो जब पौस लेता है ऐसे तब आप ब्लिंक करते हो sentence के बीच में और जब multiple लोग एक ही वीडियो देख रहे होते हैं तो chances यह बहुत जादा होते हैं कि वो सारे लोग एक ही टाइम पे blink करें, यानि कि वीडियो के कुछ moments होते हैं जहाँ पे सारे लोग एक साथ blink करते हैं, इसका मतलब कि जो आपके blinking है, that's somewhat related to something, some pattern बाइद बाइद इससे एक बहुत अच्छा idea आया है, ये वीडियो लो जो आप अभी देख रहे हो, logical paradox और इसको अपते दो दोस्तों को दिखाओ, right? दो दोस्तों को, आप मत देखना and उनके blinking patterns को observe करना क्या वो दोनों actual में same time पे blink करते हैं या नहीं, देख के नीचे comments में ज़रूर बताना, इस रूब या cool, amazing experiment अब ऐसा होता क्यों है, इसका reason क्या है जो visual input आपके brain तक आता है वो cut down हो जाता है जिसके वज़े से आपने जितनी भी information दी उसको आप दुबार से refresh करते हो, process करते हो यानि कि एक तरीके से keyboard के F5 बटन जासा होगे कि आप जितना blink करोगे, उतना आपका दिमाग refresh होगा और उतना focus कर पाऊगे, उतना अच्छे से काम कर पाऊगे और यह चीज़ फिलोसोफिकल नहीं है ब्रेन के scan से भी यह देखागे कि जब आप blink करते हो तो वो area जो analyze करते है चीज़ों को उस पे spikes देखेगा है, राइग? So that's the really interesting thing about blinking So yeah, निशे comments पर बताने And if you like this video then don't forget to share this video with the friends because now you're a bit smarter than before